दोस्तों, मैं 12 राशियों का राशिफल आप लोगों से शेयर करूंगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता दूं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, मैं वीना गौतम, एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर, आप सभी का मेरे चैनल veenajikiremedies में बहुत स्वागत है। अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलते रहे। तो चलिए चलते हैं राशियों की तरफ जो आज मैं शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, पहली राशि मैं शेयर करूँगी मेष। मेष राशि के जातकों को इस सप्ताह आलस्य और अभिमान दोनों से बचने की ज़रूरत है। करियर हो या फिर कारोबार, आपको इस सोच के साथ चलना होगा कि अगर अभी नहीं तो कभी नहीं, तभी आपकी मनचाही सफलता प्राप्त होगी। नौकरी पेशा लोगों को इस सप्ताह अपने सोचे हुए काम को पूरा करने के लिए अतिरिक्त परिश्रम और प्रयास की ज़रूरत रहेगी। कारोबार में भी आपको अपने कंपटीटर से कड़ा मुकाबला करना पड़ सकता है। सप्ताह के पूर्वार्ध के मुकाबले उत्तरार्ध में आपको कम चुनौतियां रहेंगी और अपनों के सहयोग से काम सरलता से होते हुए नजर आएंगे। इस दौरान आप अपनी सेहत और संबंध को सही बनाए रखने के लिए अधिक धन खर्च कर सकते हैं। आपकी कोशिशें रंग लाती हुई नजर आएंगी। परिवार एवं समाज में आपकी साख बढ़ेगी। युवाओं को अधिकांश समय अपने दोस्तों के साथ मौज मस्ती करते हुए बीतेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में पढ़ाई लिखाई करने वाले छात्रों को कोई सुखद समाचार मिल सकता है। प्रेम संबंध में प्रगाढ़ता आएगी। लव पार्टनर के साथ खट्टी मीठी तकरार होती रहेगी। जीवन साथी के साथ किसी पर्यटन स्थल यात्रा के योग बनेंगे। उपाय आपको करना है, प्रतिदिन किचन में बनी पहली रोटी गाय को खिलाएं। अगली राशि वृषभ है। वृष राशि के जातकों के लिए सप्ताह खुशियों और सफलता भरा रहेगा। इस सप्ताह आपको द्वारा किए गए प्रयासों को पूरा फल प्राप्त होगा। कार्यक्षेत्र में सीनियर आपके कामकाज की सराहना करेंगे। आपकी पेशागत व व्यक्तिगत साख में बढ़ोतरी होगी। भूमि भवन से जुड़े विवाद दूर होंगे। यदि कोर्ट कचहरी में कोई मुकदमा चल रहा है तो उसमें फैसला आपके हक में आ सकता है। इस दौरान यदि आप चाहें तो तमाम तरह के विवादों को कूटनीति और प्रभावी व्यक्ति की मदद से हल कर सकते हैं। सप्ताह के मध्य में किसी प्रियजन से अचानक मुलाकात हो सकती है। प्रेम संबंध के लिए यह समय आपके लिए बेहद शुभ रहने वाला है। किसी के साथ हुई मित्रता प्रेम संबंध में बदल सकती है। लव पार्टनर के साथ हंसी खुशी समय बिताने के अवसर मिलेंगे। सप्ताह के उत्तरार्ध का समय स्वजनों एवं मित्रों के साथ मौज मस्ती करते हुए बीतेगा। इस दौरान आप जीवन को खूब लुत्फ उठाएंगे। व्यवसाय की दृष्टि से देखा जाए तो ये समय प्रगति एवं उन्नतिकारक है। कारोबार को मनचाहा आकार देने में कामयाब होंगे। इस सप्ताह सेहत सामान्य और स्वजनों के साथ रिश्ते मधुर बनेंगे। उपाय आपका प्रतिदिन गणपति की पूजा दुर्वा चढ़ाकर करें और गणेश चालीसा का पाठ करें। दोस्तों, अगली राशि है मिथुन। बीते सप्ताह के मुकाबले यह सप्ताह मिथुन राशि के जातकों के लिए थोड़ा राहत भरा रहने वाला है। इस सप्ताह आपको कार्य क्षेत्र में कामकाज को निपटाने में सीनियर और जूनियर का पूरा सहयोग मिलेगा। आप भी सभी के साथ बेहतर तरीके से तालमेल बनाते हुए काम करेंगे। घर और बाहर दोनों जगह लोगों का समर्थन मिलेगा। इस दौरान किसी नई योजना के साथ जोड़ने या फिर नए कारोबार को शुरू करने की संभावना बनेगी। सप्ताह के मध्य में अचानक से लंबी या छोटी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्रा सुखद एवं नए संबंधों को बनाने वाली होगी। यात्रा के दौरान आपकी मुलाकात किसी प्रभावी व्यक्ति के साथ हो सकती है। सप्ताह के उत्तरार्ध में आपको अपनी सेहत और खान पान का विशेष ध्यान रखना होगा, क्योंकि इस दौरान आपकी सेहत आपकी परेशानी का सबब बन सकती है, जिसके चलते आपको शारीरिक एवं मानसिक कष्ट बना रह सकता है। इस दौरान आपको अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव लाने की ज़रूरत है। प्रेम संबंध की दृष्टि से यह सप्ताह आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। लव पार्टनर के साथ आपकी अच्छी ट्यूनिंग बनी रहेगी। वैवाहिक जीवन सुखमय बना रहेगा। आपके लिए उपाय ये है, प्रतिदिन भगवान श्री विष्णु जी की पूजा में केसर का तिलक अर्पित करें तथा विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। दोस्तों, मैं शेयर करने वाली हूँ कर्क राशि का राशिफल। कर्क राशि के जातकों के लिए सप्ताह बेहद शुभ साबित होने वाला है। सप्ताह की शुरुआत में आपको करियर कारोबार में जुड़ा कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। इस दौरान व्यवसाय में मनचाहा लाभ होगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आय के अतिरिक्त स्रोत बनेंगे। इस दौरान कार्य क्षेत्र में आपके सहकर्मी आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होंगे। इष्ट मित्रों की मदद से आप अपने सोचे काम को समय पर कर सकेंगे। सत्ता सरकार से जुड़े काम में आपको बड़ी सफलता मिलेगी। किसी योजना या फिर बाजार में फंसा हुआ धन निकल आएगा। सप्ताह के उत्तरार्ध का समय विदेश से जुड़े काम करने वालों के लिए अत्यधिक शुभ रहने वाला है। इस दौरान आपकी कोई बड़ी अड़चन दूर होने वाली है। आपको राहत मिलेगी बड़ी अड़चन से। यदि आपके लव पार्टनर के साथ अनबन चल रही है तो इस सप्ताह किसी महिला मित्र की मदद से वह खत्म हो जाएगी और आपके रिश्ते एक बार फिर पटरी पर आ जाएंगे। यह सप्ताह पूरा आपके लिए गुड लक लिए है, लेकिन फिर भी आपको सप्ताह के उत्तरार्ध में किसी के साथ धन को लेन देन करते समय, किसी योजना में धन निवेश करते समय खूब सावधानी बरतनी चाहिए। सेहत सामान्य रहेगी, दाम्पत्य जीवन सुखमय बना रहेगा। आपका उपाय ये है, प्रतिदिन शिवलिंग पर तांबे के लोटे से जल चढ़ाएं और शिव महिमा स्तोत्र का पाठ करें। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के लिए इस सप्ताह करियर और कारोबार में विशेष सफलता एवं सम्मान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। इस सप्ताह आपके सोचे हुए काम बड़ी आसानी से पूरे होते हुए नजर आएंगे। आपको कारोबार में खासा लाभ होता नजर आएगा। सप्ताह के पूर्वार्ध में व्यवसाय के सिलसिले में की गई यात्राएं उम्मीद से कहीं ज़्यादा लाभ और सफलता देने वाली साबित होंगी। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी से जुटे छात्रों को कोई शुभ समाचार मिल सकता है। कामकाजी महिलाओं का कार्य क्षेत्र के साथ घर परिवार में मान सम्मान बढ़ेगा। सप्ताह के मध्य में आप अपने जीवन को सरलता से जीने की कोशिश करेंगे। इस दौरान आप भागदौड़ करने की बजाय इस सप्ताह एक जगह ठहर कर काम करना ज़्यादा पसंद करेंगे। इस दौरान आपका मन स्वजनों के साथ अधिक समय बिताने का करेगा। प्रेम संबंध के लिए यह समय अनुकूल रहने वाला है। आपको लव पार्टनर के साथ क्वालिटी टाइम बिताने के मौके मिलेंगे। आपके रिश्ते में मजबूती आएगी। इस दौरान करीबी मित्रों से मिला स्नेह और सम्मान आपके भीतर सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने का काम करेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में परिवार संग तीर्थ स्थान पर जाने का सौभाग्य प्राप्त होगा। उपाय आपका इस प्रकार है। प्रतिदिन भगवान श्री विष्णु की पूजा एवं नारायण कवच का पाठ करें। अगली राशि इस प्रकार है। दोस्तों, अगली राशि है कन्या। कन्या राशि के लिए सप्ताह करियर कारोबार में विशेष उपलब्धि दिलाने वाला साबित होगा। यदि आप व्यवसाय से जुड़े हैं और अपने कारोबार को विस्तार देने का प्रयास कर रहे हैं तो आपकी यह योजना इस सप्ताह अच्छी तरह से साकार रूप लेती हुई नजर आएगी। आप बाजार में आई तेजी का पूरा लाभ उठाने में कामयाब रहेंगे। किसी के साथ मिलकर पार्टनरशिप में कोई नया कारोबार शुरू कर सकते हैं। नौकरी पेशा के लोगों की मनचाही जगह पर तबादले का प्रमोशन की कामना पूरी हो सकती है। यदि आप नौकरी में बदलाव की सोच रहे हैं तो आपको कोई अच्छा ऑफर मिल सकता है। सप्ताह के उत्तरार्ध में सत्ता और सरकार से जुड़े किसी प्रभावी व्यक्ति से मुलाकात संभव है, जिसकी मदद से भविष्य में लाभ की योजनाओं से जुड़ने का अवसर प्राप्त होगा। यदि किसी वजह से आपके रिश्ते अपनों के साथ खराब हो गए हैं तो सप्ताह के उत्तरार्ध में किसी मित्र या शुभचिंतक की मदद से सारी गलतफहमियां दूर होंगी। एक बार फिर आपसे प्रेम और विश्वास बहाल हो जाएगा। प्रेम संबंध में मजबूती आएगी। लव पार्टनर के साथ हंसी खुशी समय बिताने के अवसर प्राप्त होंगे। वैवाहिक जीवन सुख में बना रहेगा। किसी कार्य क्षेत्र में करने के लिए माता पिता का विशेष सहयोग और समर्थन मिलेगा आपको। आपका उपाय इस प्रकार है, प्रतिदिन तुलसी जी की सेवा करें और गायत्री मंत्र का एक माला जाप करें। अगली राशि है तुला। तुला राशि के जातकों को इस सप्ताह में कोई भी काम सूझबूझ के साथ करने की जरूरत रहेगी। यदि आप किसी बड़ी योजना के साथ जुड़कर काम करने की सोच रहे हैं तो आपको उससे जुड़े नियम को अच्छी तरह से पढ़ने के बाद ही किसी कागज़ पर हस्ताक्षर करना चाहिए। भूमि भवन का कार्य विक्रय और धन का लेन देन करते समय भी इस बात का खूब ख्याल रखें। साझेदार या फिर किसी मित्र का पर आंख मूंद कर भरोसा करने की गलती न करें, अन्यथा आपको बड़ा नुकसान झेलना पड़ सकता है। कार्य क्षेत्र में भी अपने काम को किसी दूसरे के भरोसे छोड़ने के बजाय स्वयं करें, अन्यथा काम खराब होने पर आपको अपने बॉस के गुस्से का शिकार होना पड़ सकता है।
सप्ताह के उत्तरार्ध में आपको अपने सेहत का विशेष ख्याल रखने की ज़रूरत रहेगी। इस दौरान आपका पेट संबंधी दिक्कत हो सकती है। ऐसे में अपने खान पान और दिनचर्या का विशेष ख्याल रखें। यदि आप विदेश में कारोबार करने या फिर करियर बनाने के लिए प्रयासरत हैं तो आपको इससे जुड़े कार्य विशेष में सफलता पाने के लिए थोड़ा अभी और इंतज़ार करना पड़ सकता है। प्रेम संबंध की दृष्टि से यह सप्ताह कम अनुकूल रहने वाला है। इस सप्ताह आपकी लव स्टोरी में किसी तीसरे व्यक्ति की दखल अंदाजी से गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। जीवन साथी के साथ भी किसी कार्य में निर्णय लेने को लेकर मतभेद हो सकता है। आपका उपाय इस प्रकार है, प्रतिदिन स्फटिक की माला से शिवलिंग की पूजा करें तथा रुद्रा अष्टक का पाठ करें। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए सप्ताह बीते इस सप्ताह के मुकाबले थोड़ा राहत भरा रह सकता है। इस सप्ताह आपको इष्ट मित्रों की मदद से अटके कार्यों में सफलता गति आएगी। भूमि भवन में जुड़े विवाद के मसले भी समाधान की गुंजाइश बनेगी। यदि प्रॉपर्टी में जुड़े विवाद बातचीत के माध्यम से दूर हो सकें तो ऐसा करने में ज़रा भी देर ना करें और कोर्ट कचहरी में इसे ले जाने की इससे बचें। घर परिवार से जुड़े किसी भी मसले को सुलझाते समय स्वजनों की भावनाओं की अनदेखी ना करें। यदि आप व्यवसाय से जुड़े हैं तो आपको इस सप्ताह बगैर सोचे समझे किसी योजना या सौदे में पैसा लगाने से बचना चाहिए, अन्यथा फायदे की जगह नुकसान हो सकता है। सप्ताह के उत्तरार्ध कामकाज के सिलसिले में लंबी या छोटी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। इस दौरान आपके द्वारा किए जाने वाले परिश्रम और प्रयास का पूरा फल मिलेगा। इस दौरान घर परिवार में धार्मिक कार्य संपन्न हो सकते हैं। स्वजनों से मुलाकात होगी। सप्ताह के अंत में आप सुख सुविधा से जुड़ी कोई महंगी वस्तु का क्रय कर सकते हैं, जिससे आपके घर में खुशियों का माहौल बना रहेगा। प्रेम संबंध में प्रगाढ़ता आएगी। वैवाहिक जीवन सुख में बना रहेगा। आपका उपाय इस प्रकार है, प्रतिदिन हनुमान जी की पूजा में बूंदी का भोग लगाएं और हनुमान चालीसा का सात बार पाठ करें। अगली राशि है धनु। धनु राशि के जातकों को इस सप्ताह कोई भी निर्णय सोच समझकर करने की आवश्यकता रहेगी। यदि आप नौकरी में बदलाव की सोच रहे हैं तो आपको इस संबंध में नौकरी लेते समय अपने शुभचिंतकों की राय जरूर लेनी चाहिए। सप्ताह की शुरुआत में कार्यक्षेत्र में कामकाज का आर्थिक बोझ बन रहा है। इस दौरान आपको अपने काम को समय पर निपटाने के लिए अतिरिक्त परिश्रम और अधिक भागदौड़ करनी पड़ सकती है। यदि आप किसी कारोबार से जुड़े हैं तो आप इस सप्ताह अपने समय और ऊर्जा का प्रबंध करते हुए अपने कारोबार का दिशा आगे बढ़ाने में काम हो सकते हैं। इस सप्ताह आपको अपने कार्य क्षेत्र में कामकाज की सफलता के साथ अपनी छवि को बेहतर बनाने का भी प्रयास करना पड़ेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में विदेश से जुड़े कारोबार करने वालों के हाथ बड़ा कॉन्ट्रैक्ट लग सकता है। इस दौरान आप अपनी बुद्धि और विवेक से अधिक से अधिक धन वर्जित अर्जित कर करने में कामयाब होंगे। इस सप्ताह युवाओं का अधिकांश समय मौज मस्ती करते हुए बीतेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में अचानक से कहीं पर पिकनिक या पार्टी का प्रोग्राम बन सकता है। प्रेम संबंध में आपसी विश्वास बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन सुख में बना रहेगा। आपका उपाय इस प्रकार है, प्रतिदिन भगवान विष्णु की पूजा में विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। अगली राशि है मकर। मकर राशि के जातकों के लिए सप्ताह मिला-जुला साबित होने वाला है। सप्ताह की शुरुआत में आपको कामकाज के सिलसिले में अधिक भागदौड़ करनी पड़ सकती है, लेकिन सुखद पहलू यह है कि आपको इसके सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। इस दौरान आपका फोकस अपने अधूरे पड़े कार्यों को पूरा करने पर अधिक रहेगा। आपके प्रयास और परीक्षा में पुरानी व लंबित पड़ी समस्याओं का संतोषप्रद समाधान निकलेगा। इस दौरान आपको अपने इष्ट मित्रों और ससुराल पक्ष से विशेष सहयोग और समर्थन हासिल होगा। पेशेवर जीवन में मिलने वाली उपलब्धियाँ आपके भीतर आत्मविश्वास पैदा करेंगी, जिसकी बदौलत आप कठिन से कठिन काम को आसानी से पूरा करने में कामयाब होंगे। पूर्वार्ध के मुकाबले सप्ताह का उत्तरार्ध थोड़ा कठिनाई लिए रहने वाला है। इस दौरान आपके सिर पर कुछ एक बड़े खर्चे आ सकते हैं। घर के किसी बुजुर्ग की सेहत आपकी चिंता का कारण बन सकती है। हालाँकि आपको अपनी सेहत का भी विशेष ख्याल रखना होगा, क्योंकि आप मौसमी या किसी पुरानी बीमारी के उभरने के कारण शारीरिक एवं मानसिक कष्ट झेल सकते हैं। प्रेम संबंध में किसी भी प्रकार की गलतफहमी को संवाद के माध्यम से दूर करने का प्रयास करें, अन्यथा बात ज़्यादा बिगड़ सकती है। जीवन के कठिन समय में आपको जीवन साथी का संबल प्रदान करेगा। आपका उपाय इस प्रकार है, प्रतिदिन भगवान शिव की बेल अथवा शमी पत्र चढ़ाकर पूजा तथा शिवलिंग का पाठ करें। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि के जातकों के लिए सप्ताह कुछ कठिन लिए रह सकता है। इस सप्ताह आपको किसी भी कार्य में शॉर्टकट अपनाने से बचना चाहिए। साथ ही उन लोगों से सतर्क रहने की भी बहुत ज़रूरत है जो आपको काम बिगाड़ने या फिर आपको गलत दिशा में भटकाने की कोशिश करते हैं। सप्ताह की शुरुआत में आपको कामकाज के सिलसिले में लंबी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्रा के दौरान आपको अपनी सेहत और सामान का पूरा ख्याल रखने की ज़रूरत होगी। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों की मनचाहा परिणाम पाने के लिए आर्थिक परिश्रम और प्रयास की आवश्यकता रहेगी। यदि आप भूमि भवन से जुड़ा कोई बड़ा कार्य करने जा रहे हैं या सौदा करने जा रहे हैं तो आपकी कागजी कार्रवाई और धन का लेन देन बहुत सावधानी के साथ करना चाहिए। कुंभ राशि के जातकों को इस समय, इस सप्ताह कार्यक्षेत्र या फिर आम जीवन में लोगों को साथ खास प्रयास करते समय सावधानी बरतनी चाहिए, अन्यथा आपके द्वारा की गई बात से न सिर्फ वर्षों से बने बनाए संबंध टूट सकते हैं, बल्कि आपकी छवि भी खराब हो सकती है। प्रेम संबंध में सावधानी के साथ कदम आगे बढ़ाएँ, अन्यथा बनती बात बिगड़ सकती है। वैवाहिक जीवन सामान्य रहेगा। आपका उपाय इस प्रकार है, प्रतिदिन हनुमान जी की पूजा में श्री सुंदरकांड का पाठ करें, पक्षियों को दाना डालें।
अगली और लास्ट राशि के मीन मीन राशि के जातकों पर इस सप्ताह आलस्य हावी रह सकता है, जिसके चलते आपके ज़रूरी काम पेंडिंग रह सकते हैं और आपको बेवजह की परेशानी झेलनी पड़ सकती है। इस सप्ताह नौकरियाँ बदलाव, नए व्यवसाय की शुरुआत एवं जोखिम भरे निवेश को करने से आपको बचना चाहिए। यदि आप व्यवसाय से जुड़े हैं तो आपको अपने जीवन में कागजी काम को दुरुस्त रखना चाहिए और धन का लेन देन सावधानी के साथ करना चाहिए, अन्यथा आपको आर्थिक नुकसान झेलना पड़ सकता है। इस सप्ताह आपको लोगों के साथ बातचीत करते समय भी सावधानी बरतने की आवश्यकता होगी। यदि आप लोगों से बातचीत करते समय अपनी वाणी और व्यवहार पर काबू पाने में काम रह, कामयाब रहते हैं तो आपको उम्मीद से ज़्यादा सफलता प्राप्त हो सकती है। ऐसे में इस सप्ताह किसी प्रकार का हट पालने या फिर किसी के साथ रूखा व्यवहार करने से बचना चाहिए। यदि आप प्रेम संबंध में हैं तो आपको अपने लव पार्टनर की भावनाओं की अनदेखी करने से बचना चाहिए। इसी प्रकार यदि आप विवाहित हैं तो आपको अपने दाम्पत्य जीवन को सुखमय बनाए रखने के लिए अपने व्यस्त कार्यक्रम में से थोड़ा समय जीवन साथी के लिए ज़रूर निकालना चाहिए। आपका उपाय इस प्रकार है, प्रतिदिन सूर्योदय के समय भगवान सूर्य को अर्घ दें और आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.